खाली पेट गुड़ खाकर गर्म पानी पीने के चौंकाने वाले फायदे जानकर पैरों तले जमीन खिसक जाएगी। जी हाँ दोस्तों, आज इस खास वीडियो में हम जैगरी यानी गुड़ खाने के फायदों के बारे में जानेंगे। आपको पता होगा कि हमारे दादी नानी लोग जो थे वो खाना खाने के बाद थोड़ी सी गुड़ खाना प्रेफर करते थे। आप सोचते होंगे कि भैया ऐसा क्यों करते थे। यकीन मानिए दोस्तों, गुड़ के इतने फायदे हैं कि आप सोच भी नहीं सकते हैं, क्योंकि गुड़ में विटामिन ए और vitamin B, sucrose, glucose, iron, calcium, phosphorus, potassium, जस्ता, मैग्नीशियम, इस तरह के तत्व पाए जाते हैं जो किसी एक चीज में मिल पाना बहुत मुश्किल होता है। इसमें दोस्तों फास्फोरस की मात्रा अधिक रहती है। गुड़ में कई तरह के आवश्यक मिनरल्स और विटामिन होते हैं। अगर आप गुड़ का अधिक से अधिक फायदा उठाना चाहते हैं तो दोस्तों इसका सेवन करने का तरीका भी आपको पता होना चाहिए। आइए जानते हैं इसको खाना कैसे है और इसके क्या-क्या फायदे हैं। दोस्तों सुबह उठते ही खाली पेट आपको इतनी सी मात्रा में गुड़ लेना है और चबा चबा कर खा जाना है और ऊपर से एक गिलास गुनगुना पानी पी लेना है। ऐसा आपको डेली बेसिस पे करना है। यह आपके शरीर के बहुत सारी बीमारियों को जड़ से खत्म कर देगा और आपको हमेशा हेल्दी रखने में मदद करेगा। लेकिन जो गुड़ है दोस्तों वो अच्छी क्वालिटी का होना चाहिए। आजकल बाजार में साफ किए हुए गुड़ मिलते हैं, दिखने में तो सुंदर दिखता है लेकिन फायदे का नहीं होता। तो जब भी आप बाजार से गुड़ लाएं तो ऑर्गेनिक गुड़ कहिएगा, वो आपको डार्क कलर का, तांबे के कलर का गुड़ देंगे, है ना। इसी तरह का गुड़ का आपको इस्तेमाल करना है। चलिए जानते हैं इसके सेवन से होने वाले बेहतरीन फायदों के बारे में। दोस्तों ऐसे कई लोग हैं जो किडनी की पथरी के दर्द से परेशान रहते हैं। कई दवाओं के सेवन करने के बाद भी ना दर्द कम होता है और ना ही पथरी बाहर निकलती है। जैसे में आप सुबह खाली पेट गुड़ के साथ गर्म पानी का सेवन करेंगे तो इससे आपकी किडनी की पथरी से छुटकारा मिल सकता है। यदि गुर्दे की पथरी ने आपका लाइफ खराब कर दिया है, दर्द से आप बहुत ज्यादा परेशान हो गए हैं, तो रोजाना सुबह सुबह गुड़ खा के पानी पीजिए। ये पथरी को तोड़ने में मदद करेगा और पेशाब के जरिए बाहर निकालेगा। इसके अलावा अगर आपको आए दिन कॉन्स्टिपेशन यानी कि कब्ज की शिकायत रहती है, पेट साफ नहीं रहता, खाना अच्छे से नहीं पचता है, पेट में बदहजमी, डकार वाली फीलिंग आती है, तो ऐसी स्थिति में आप गुड़ का सेवन कर सकते हैं। गर्म पानी के साथ गुड़ खा लीजिए और गुड़ के साथ अगर आप एक चौथाई चम्मच सौंठ पाउडर ले लेंगे तो क्या कहने। इस तरह का सौंठ पाउडर आपको किसी भी किराने की शॉप पर मिल जाएगा। आपको ज़्यादा क्वांटिटी नहीं लेनी है, आधी छोटी चम्मच लेनी है, यानी कि लगभग एक से दो ग्राम की मात्रा में। गुड़ के साथ ही चबा चबा कर खा लें और ऊपर से एक गिलास गुनगुना पानी पी लें। इससे दोस्तों पेट तो अच्छे से साफ होगा ही होगा, साथ ही साथ आपकी पाचन शक्ति बढ़ जाएगी। खाया हुआ खाना शरीर को लगेगा और इस तरह सौंठ और गुड़ खाने से भूख भी खुल कर लगती है। इसके अलावा यह जुकाम और कफ से आराम दिलाता है। जुकाम के दौरान अगर आप कच्चा गुड़ नहीं खाना चाहते हैं तो चाय या फिर लड्डू में इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपको पुरानी से पुरानी भी कफ की प्रॉब्लम हो तो आप गुड़ का सेवन कर सकते हैं। गुड़ दोस्तों कफ दोष को दूर करता है।
तो सर्दियों में कभी भी कफ हो जाए तो डॉक्टर के पास बिल्कुल नहीं जाना है। आप गुड़ और तुलसी की चाय बना लीजिए और इस चाय को पी लीजिए, कफ ठीक हो जाता है। इस बारिश के मौसम में भी आप गुड़ के साथ तुलसी की पत्तियाँ लीजिए, चार से पाँच, और तुलसी की पत्तियों को और गुड़ को साथ में गर्म कर लीजिए, उबाल लीजिए। इसमें थोड़ी सी अदरक कद्दूकस करके डाल दीजिएगा। जब ये उबल जाए, चाय की तरह बन जाए, तो इसे आप सिप सिप करके पी लीजिएगा। इससे दोस्तों सर्दी खांसी जुकाम से आपको राहत मिलेगा, छाती में जमी बलगम जो है वो बाहर निकल जाएगी। क्योंकि दोस्तों ये जो गुड़ है इसके अंदर फास्फोरस काफी मात्रा में पाया जाता है, जैसे मैंने आपको बताया। यही फास्फोरस हमारे शरीर में कफ को शांत करता है। कभी भी आपको कफ की प्रॉब्लम होती है तो समझिए आपके शरीर में फास्फोरस की कमी हो गई है, और फास्फोरस को पूरा करने के लिए आप गुड़ खाइए या फिर गुड़, तुलसी और अदरक वाली चाय बनाकर पीजिए। आप देखेंगे कि आपका कफ जो है एक मिनट में ही ठीक हो जाएगा। जिनको अस्थमा है, निमोनिया है, है ना, लंग्स से जुड़ी कोई समस्या है, सांस लेने में दिक्कत हो रही है, तो वे लोग भी इस तरह गुड़ वाली चाय बनाकर पी सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों गुड़ और गर्म पानी का सेवन इम्यूनिटी बढ़ाने में काफी फायदेमंद होता है। गुड़ में कई सारे एंटीऑक्सीडेंट और मिनरल्स होते हैं जो कि फ्री रेडिकल्स के डैमेज से बचाकर इन्फेक्शन से लड़ने में आपकी हेल्प करते हैं, क्योंकि हमारी इम्यूनिटी ही हमें बार-बार बीमार होने से बचाती है। वैसे भी अभी बारिश का मौसम चल रहा है और ये बीमारियों का मौसम होता है, तो अगर आप बीमारियों से बचे रहना चाहते हैं, बच्चों को बीमारियों से बचा कर रखना चाहते हैं, तो बच्चों को भी गुड़ दीजिए और आप भी खाइए। इसके अलावा यह एनीमिया के मरीजों के लिए बहुत ही फायदेमंद होता है। जिनके शरीर में खून की कमी होती है, है ना, उनको डॉक्टर भी गुड़ खाने की सलाह देते हैं। खासतौर पर महिलाओं का इसका सेवन बहुत ही जरूरी है। हमारे घर की महिलाएँ दिन भर काम करती हैं, अपने शरीर का खान पान का ख्याल नहीं रखती, उन्हें घर के कामों से फुर्सत नहीं मिल पाती है। तो खास करके महिलाओं से निवेदन है, अगर आप वीडियो देख रही हैं तो आप जरूर गुड़ खाने की आदत डाल लीजिए। आपको कुछ नहीं करना है, इतनी सी गुड़ लेनी है, सुबह सुबह खाकर ऊपर से एक गिलास गुनगुना पानी पी लेना है। इस तरह आप गुड़ का सेवन करेंगे तो भविष्य में या कभी भी आपको खून की कमी नहीं होगी, आपके शरीर में आयरन की कमी नहीं होगी, हीमोग्लोबिन की कमी नहीं होगी, नहीं थकान, आलस, कमजोरी आएगी। कई लोगों का आपने देखा होगा कि रात को सोते हैं तो हाथ पैर में दर्द होता है, शरीर में दर्द होता है, है ना, कई बार नसों में दर्द होता है। इस तरह की दिक्कत होती है शरीर में खून की कमी की वजह से, आरबीसी की कमी की वजह से, यानी कि रेड ब्लड सेल्स की कमी की वजह से। तो गुड़ खाएँगे तो कभी भी red blood cells, white blood cells की कमी आपके शरीर में नहीं होगी और ना ही आपको थकान आलस आएगी और ना ही कभी भी हाथ पैर दर्द का सामना करना पड़ेगा। इसके अलावा गुड़ खाने से दोस्तों हड्डियाँ भी मजबूत होती है। गुड़ में मौजूद कैल्शियम के साथ साथ फास्फोरस हड्डियों को मजबूत बनाने में हेल्प करता है। जिन लोगों को जोड़ों और घुटनों के दर्द की समस्या रहती है तो वे लोग गुड़ और गर्म पानी का सेवन जरूर करें, बहुत ही जल्दी आराम मिलेगा। जिनको जोड़ों से कटकट की आवाज आती है, काफी समय से जोड़ों में, घुटनों में, कमर में दर्द रहता है, तो उनको एक रेसिपी बताता हूँ। एक गिलास गुनगुने पानी में एक चौथाई चम्मच सौंठ पाउडर, एक चौथाई चम्मच हल्दी डालना है, घोल लेना है, पानी को सिप सिप करके पी लेना है। इससे शरीर में बढ़ा हुआ वात और कफ कंट्रोल में रहेंगे और जोड़ों में दर्द, घुटनों में दर्द है, हड्डियाँ कमज़ोर हो गई हैं तो इन्हें मज़बूत करने में इससे आपको मदद मिलेगी। इसके अलावा अगर आपको इंसोमेनिया है, यानी रात को नींद नहीं अच्छे से आती है है ना, रात को सोने के लिए आपको दवाइयों का सेवन करना पड़ता है तो खाली पेट गुड़ खाकर गर्म पानी पी लीजिए। गुड़ के साथ गर्म पानी पीने से शरीर में गुड हार्मोन्स इंक्रीज होते हैं, जिससे आपको अच्छी नींद आने में मदद मिलती है। लेकिन आपको लगातार खाना होगा, इससे बहुत बेहतरीन रिज़ल्ट देखने को मिलेगा आपको। इसके साथ ही दोस्तों, यह वज़न को कंट्रोल करने में भी बहुत अच्छा होता है, क्योंकि दोस्तों गुड़ potassium, magnesium, vitamin B one, B six और विटामिन सी से भरपूर होता है। अगर आप रोज़ाना गुड़ और गर्म पानी का सेवन सुबह सुबह खाली पेट कर लेते हैं तो आपको एक्स्ट्रा फैट बर्न करने में भी फ़ायदा मिलेगा। अगर आप कोई और भी रेमेडी कर रहे हैं तो उस रेमेडी के साथ इस गुड़ का भी इस्तेमाल कीजिए। और यहाँ ये मत सोचिए कि भाई ये तो मीठी चीज़ है, इससे तो वज़न बढ़ जाएगा। लेकिन गुड़ ऐसी चीज़ है दोस्तों जो आपके शरीर में एक्स्ट्रा फैट को नहीं बढ़ाता। वज़न बढ़ना, मोटापा होना मतलब शरीर में एक्स्ट्रा फैट होना। तो गुड़ खाओगे तो डाइजेशन अच्छा होगा, गुड़ खाने से मेटाबॉलिज्म बूस्ट होता है और आपको पता ही होगा कि मेटाबॉलिज्म स्लो होने से ही शरीर में चर्बी जमने लगती है। तो रोज़ाना सुबह गुड़ खाना शुरू कर दीजिए, ऊपर से एक गिलास पानी पी लीजिए। और अगर आप और भी कोई रेमेडी ले रहे हैं, घरेलू नुस्खा ले रहे हैं तो उसके साथ भी इसे लिया जा सकता है। अगले फायदे की बात की जाए तो जिन महिलाओं को या फिर लड़कियों को पीरियड्स के दौरान पेट में बहुत तेज दर्द होता है तो उनके लिए गुड़ काफी फायदेमंद होता है, क्योंकि इसमें कई विटामिन और मिनरल्स होते हैं। गुड़ आपके पेट को दुरुस्त रखता है दोस्तों, आपके शरीर में ताकत को बनाए रखता है, है ना, शरीर में खून की कमी नहीं होने देता। इसलिए पीरियड्स के दौरान गुड़ खाने से दर्द कम होता है और शरीर को गर्म रखने में भी मदद मिलती है। गैस, एसिडिटी के प्रॉब्लम को दूर करने में भी गुड़ बहुत ही गजब का काम करता है। रोज एक गिलास पानी के साथ गुड़ का सेवन कर देंगे तो पेट को ठंडक मिलेगी और गैस की समस्या नहीं होती। जिन लोगों को गैस की परेशानी होती है वो रोज लंच के बाद और डिनर के बाद, है ना, थोड़ा सा गुड़ खा लिया करें। इसके अलावा ये हाई ब्लड प्रेशर वालों के लिए तो रामबाण दवाई की तरह काम करता है। जिनका भी बीपी हाई है या फिर लो है, ब्लड सर्कुलेशन प्रॉपर नहीं है, उन्हें गुड़ जरूर खाना चाहिए, क्योंकि गुड़ में दोस्तों अच्छी खासी मात्रा में पोटेशियम पाया जाता है। पोटेशियम आपके ब्लड सर्कुलेशन को बेटर बनाए रखता है, खासकर हाई ब्लड प्रेशर वालों के लिए ये दवाई की तरह काम करता है। तो घर पे कोई ऐसे सदस्य हों जिनको हाई बीपी की समस्या हो गई हो, हाई बीपी की दवाई खाते हो, तो उन्हें गुड़ खाने की सलाह दीजिएगा। सुबह सुबह थोड़ी सी मात्रा में गुड़ खाना है और ऊपर से पानी पी लेना है। डायबिटिक पेशेंट गुड़ का सेवन नहीं कर सकते हैं, इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा, क्योंकि गुड़ खाने से आपका शुगर लेवल अचानक से बढ़ सकता है। जो प्री डायबिटिक हैं, डायबिटीज टू है या फिर जो लोग इंसुलिन पे हैं, वे लोग गुड़ का सेवन भूल कर भी ना करें।
तो पूरे इस बारिश के मौसम में, ठंड के मौसम में गुड़ का सेवन कीजिए या फिर गुड़ तिल का लड्डू बनाकर खाइए, गुड़ और मूंगफली की चिक्की बनाकर खाइए। तो दोस्तों, रोज सुबह खाली पेट थोड़ी सी गुड़ खाने के साथ पानी अवश्य पीजिए, ये सारे ही फायदे आपको मिलेंगे। आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो शेयर कर दीजिएगा और कमेंट्स कर बताइए कि आप गुड़ खाते हैं या नहीं खाते हैं। कल एक नई जानकारी के साथ मिलता हूं दोस्तों, तब तक अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए। जय हिंद।